हेलो दोस्तों, स्वागत है आज आपका YouTube channel Pragya Education Society पे। दोस्तों आज हम लोग क्लास हिंदी दिगंत के पद्य खंड को प्यारे नन्हे बेटे को पढ़ेंगे, जिनके कवि हैं विनोद कुमार शुक्ल। देखिए दोस्तों, एग्जाम बहुत ही नज़दीक आ गया है, इसलिए आप लोग पढ़ाई में लग जाइए। तो चलते हैं आज के सवालों को देखते हैं जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। है तो आज का पहला सवाल है, विनोद कुमार शुक्ल का निवास स्थान कहाँ है, यानी विनोद कुमार शुक्ल जी का जन्म कहाँ हुआ था? तो ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, रायपुर छत्तीसगढ़, बिहार या पंजाब में। तो ऑप्शन नंबर सही होगा ऑप्शन बी, रायपुर छत्तीसगढ़ में विनोद कुमार शुक्ल जी का जन्म हुआ था। अगला प्रश्न है, विनोद कुमार शुक्ल ने कौन सी कविता लिखी है? विनोद कुमार शुक्ल की कौन सी कविता है इनमें से? ऑप्शन है अधिनायक, प्यारे नन्हे बेटे को, पुत्र वियोग या हार जीत। तो ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा ऑप्शन बी, प्यारे नन्हे बेटे को। अगला प्रश्न है, रघुवीर सहाय स्मृति पुरस्कार विनोद कुमार शुक्ल को कब प्रदान किया गया था? विनोद कुमार शुक्ल जी को रघुवीर सहाय स्मृति पुरस्कार कब मिला था? ऑप्शन है 1988 ईस्वी में, 1990 ईस्वी में, उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में या उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में। तो ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा ऑप्शन बी, 1990 में इनको पुरस्कार मिला था। अगला प्रश्न है, 1999 में विनोद कुमार शुक्ल को कौन सा पुरस्कार प्रदान किया गया था? विनोद कुमार शुक्ल जी को 1999 में कौन सा पुरस्कार मिला था? ऑप्शन है रघुवीर सहाय स्मृति पुरस्कार, दयावती मोदी कवि शेखर सम्मान, साहित्य अकादमी पुरस्कार या इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा ऑप्शन सी, साहित्य अकादमी पुरस्कार उनको 1999 ईस्वी में मिला था। अगले प्रश्न को देखते हैं, विनोद कुमार शुक्ल का पहला कविता संग्रह लगभग जय हिंद पहचान सीरीज के अंतर्गत कब प्रकाशित हुआ? विनोद कुमार शुक्ल का पहला कविता संग्रह लगभग जय हिंद की पहचान सीरीज के अंतर्गत कब प्रकाशित हुआ था? ऑप्शन है 1971 ईस्वी में, 1972 ईस्वी में, 1973 ईस्वी में या 1974 ईस्वी में। तो ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा ऑप्शन ए, 1971 ईस्वी में। अगला प्रश्न है, विनोद कुमार शुक्ल विश्वविद्यालय में एसोसिएटेड प्रोफेसर रहे। विद्यालय के नाम बताना है, कौन सा विद्यालय है जिसमें ये एसोसिएट प्रोफेसर रहे हैं? तो ऑप्शन है राजेंद्र प्रसाद कृषि विश्वविद्यालय, चंद्रशेखर आजाद कृषि विश्वविद्यालय, इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय या नरेंद्र देव का कृषि विश्वविद्यालय। तो ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा ऑप्शन सी, इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय में ये एसोसिएटेड रहे हैं प्रोफेसर के रूप में। नेक्स्ट सवाल है, विनोद कुमार शुक्ल का पहला कविता संग्रह कौन सा है? विनोद कुमार शुक्ल का पहला कविता संग्रह कौन सा है? तो ऑप्शन है वह आदमी नया गर्म कोट पहनकर चला गया, विचार की तरह, सब कुछ होना बचा रहेगा, अतिरिक्त नहीं, या लगभग जय हिंद। तो यही है लगभग जय हिंद, इनका पहला कविता संग्रह है। अगला प्रश्न है, प्यारे नन्हे बेटे को कविता किस शैली में लिखी गई है? कवि प्यारे नन्हे बेटा बेटे को कविता किस शैली में लिखी गई है? ऑप्शन है व्यंग्यात्मक शैली, वार्तालाप शैली, प्रतीकात्मक शैली या इनमें से कोई नहीं। तो आपने पढ़ा ही होगा चैप्टर को, तो इसका ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा वार्तालाप शैली। इसमें वार्तालाप किया गया है। अगला प्रश्न है, प्यारे नन्हे बेटे को कविता का नायक कहाँ का रहने वाला है? जो नायक है प्यारे नन्हे बेटे में वो कहाँ का रहने वाला है? ऑप्शन है छत्तीसगढ़ का, उत्तराखंड का, मध्य प्रदेश का या हिमाचल प्रदेश का। तो ये रहने वाले हैं उत्तराखंड के। प्यारे नन्हे बेटे को कविता का नायक उत्तराखंड के रहने वाले हैं। अगला प्रश्न है, विनोद कुमार शुक्ल बीसवीं सदी के किस शतक, किस दशक में एक कवि के रूप में सामने आए थे? विनोद कुमार शुक्ल जी बीसवीं सदी के किस दशक में एक कवि के रूप में सामने आए थे? तो ऑप्शन है पाँचवें छठे शतक में, छठे सातवें दशक में या सातवें आठवें दशक में या आठवें नौवें दशक में। तो ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा ऑप्शन सी, सातवें आठवें दशक में वे कवि के रूप में उभर कर आए थे। अगला प्रश्न है, विनोद कुमार शुक्ल की रचना महाविश्वविद्यालय महाविद्यालय साहित्य की किस विद्या का संग्रह है? जो विनोद कुमार शुक्ल की रचना है महाविद्यालय, वो साहित्य की किस रचना का संग्रह है? तो ऑप्शन है नाट्य नाटक संग्रह है, कहानी संग्रह है, कविता संग्रह है या इनमें से कोई नहीं। तो ये है कहानी संग्रह, ऑप्शन बी कहानी संग्रह। अगला प्रश्न है, कौन सा उपन्यास विनोद कुमार शुक्ल द्वारा लिखित है? कौन सा उपन्यास है जो विनोद कुमार शुक्ल द्वारा लिखित है? तो ऑप्शन है नौकर की कमीज, कंकाल, इरावती या इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा ऑप्शन ए नौकर की कमीज उपन्यास विनोद कुमार शुक्ल द्वारा लिखित है। अगला प्रश्न है, कौन सी कृति विनोद कुमार शुक्ल की नहीं है? कौन सी कृति है जो विनोद कुमार शुक्ल की नहीं है? ऑप्शन है महाविद्यालय, पेड़ पर कमरा, दीवार में एक खिड़की रहती थी या इंद्रजाल। तो ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा ऑप्शन डी, इंद्रजाल इनका नहीं है और सब तो इन्हीं का है। अगला प्रश्न है, कौन सी कृति विनोद कुमार शुक्ल की है? कौन सी कृति है इनमें से जो विनोद कुमार शुक्ल की है? ऑप्शन है गंगा तट, घास में दुबका आकाश, सब कुछ हो, सब कुछ बचा रहेगा या आंसू। तो ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा सब कुछ बचा रहेगा इन्हीं का है।
अगला प्रश्न है, विनोद कुमार शुक्ल निराला सृजन पीठ में जून उन्नीस सौ चौरानवे से जून उन्नीस सौ छियानवे तक किस पद पर रहे? ऑप्शन है मुख्य साहित्यकार, अतिथि साहित्यकार, मुख्य संयोजक या मुख्य सलाहकार, यानी किस पद पर ये काम किए हैं? तो ऑप्शन है, तो ऑप्शन नंबर सही है अतिथि साहित्यकार। जून उन्नीस सौ चौरानवे से जून उन्नीस सौ छियानवे तक ये अतिथि साहित्यकार के रूप में काम किए हैं। अगला प्रश्न है, विनोद कुमार शुक्ल को कौन सा पुरस्कार नहीं प्रदान किया गया? विनोद कुमार शुक्ल जी को कौन सा पुरस्कार इनमें से नहीं मिला है? तो ऑप्शन देखते हैं, दयावती मोदी कवि शिखर सम्मान, साहित्य अकादमी पुरस्कार, ज्ञानपीठ पुरस्कार या रघुवीर सहाय स्मृति पुरस्कार। तो ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा ऑप्शन सी, ज्ञानपीठ पुरस्कार इनको नहीं मिला है। अगला प्रश्न है, विनोद कुमार शुक्ल का जन्म कहाँ हुआ था? विनोद कुमार शुक्ल जी का जन्म कहाँ हुआ था? ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश या छत्तीसगढ़। तो इनका जन्म छत्तीसगढ़ में हुआ था। ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा डी, विनोद कुमार शुक्ल जी का जन्म छत्तीसगढ़ में हुआ था। अगला प्रश्न है, विनोद कुमार शुक्ल का जन्म कब हुआ था? विनोद कुमार शुक्ल जी का जन्म कहाँ हुआ था? तो ऑप्शन है एक जनवरी उन्नीस सौ सैंतीस को, बारह फरवरी उन्नीस सौ सैंतीस को, बीस मई उन्नीस सौ चौंतीस को या बारह जुलाई उन्नीस सौ चौवालीस को। तो ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा ऑप्शन ए, एक जनवरी उन्नीस सौ सैंतीस को विनोद कुमार शुक्ल जी का जन्म हुआ था। अगला प्रश्न है, कौन सी कृति विनोद कुमार शुक्ल की नहीं है? कौन सी कृति है जो विनोद कुमार शुक्ल की नहीं है? ऑप्शन है सब कुछ होना बचा रहेगा, वह आदमी नया गरम कोट पहनकर चला गया विचार की तरह, या नौकर की कमीज, या असाध्य वीणा। तो ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा, ये तो उन्हीं का है, सब कुछ होना बचा रहेगा ये भी उन्हीं का है और नौकर की कमीज भी उन्हीं का है। तो बच गया असाध्य वीणा, इनका नहीं है, ये किसी और का है। अगला प्रश्न देखते हैं, मेहनत कश और औरत को कविता ने किस रूप में देखा है? मेहनत कश और औरत को कवि ने किस रूप में देखा है? ऑप्शन है सोना, लोहा, पत्थर या लकड़ी। तो ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा ऑप्शन बी लोहा। मेहनत कश और औरतों को कवि ने लोहा के रूप में देखा है। अगला प्रश्न है, कौन सी कृति विनोद कुमार शुक्ल की है? कौन सी कृति है जो विनोद कुमार शुक्ल की है? ऑप्शन है दीवार में एक खिड़की रहती थी, कुछ पत्ते कुछ चींटियाँ, हारे को हरि नाम या मौत मुस्कुराई। तो इनका है ऑप्शन ए दीवार में एक खिड़की रहती थी, इन्हीं का है।
अगला प्रश्न है, विनोद कुमार शुक्ल की कौन सी कृति मणि, कौन सी कृति पर मणि कौल जी ने फिल्म बनाई है? कौन सी कृति है इनकी जिस पर फिल्म बनाई गई है, मणि कौल जी ने बनाया है? तो ऑप्शन है दीवार में एक खिड़की रहती थी, पेड़ पर कमरा, नौकर की कमीज या खिलेगा तो दिखेंगे। तो ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा ऑप्शन सी नौकर की कमीज, इस पर फिल्म बनाई गई है। अगला प्रश्न है, पत्नी बिटिया को क्या करती है? पत्नी बिटिया को क्या करती है? ऑप्शन है डांटती है, पढ़ाती है, सुलाती है या समझाती है। तो ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा ऑप्शन डी पत्नी बिटिया को समझाती है। अगला प्रश्न है, पिता बिटिया को क्या करता है? पिताजी बिटिया को क्या करते हैं? ऑप्शन है घुमाता है, खिलाता है, सिखलाता है या मारता है। तो ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा ऑप्शन सी खिला सिखलाता है। पिताजी बिटिया को सिखलाते हैं। अगला प्रश्न है, प्यारे नन्हे बेटे को कविता में लोहा किसका प्रतीक है? प्यारे नन्हे बेटे को लोहा किसका प्रतीक है? तो ऑप्शन है बंदूक का, मशीन का, कर्म का या धर्म का। तो ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा ऑप्शन सी कर्म का। प्यारे नन्हे बेटे को कविता में लोहा कर्म का प्रतीक है। अगला प्रश्न है, प्यारे नन्हे बेटे को के रचयिता कौन है? प्यारे नन्हे बेटे शीर्षक के रचयिता कौन है? ऑप्शन है नीरज, बच्चन, विनोद कुमार शुक्ल या अशोक वाजपेयी। तो विनोद कुमार शुक्ल जी हैं प्यारे नन्हे बेटे के रचयिता। अगला प्रश्न है, प्यारे नन्हे बेटे को कविता किस संकलन से ली गई है? प्यारे नन्हे बेटे को कविता किस संकलन से ली गई है? देखते हैं ऑप्शन। वह आदमी नया गर्म कोट पहनकर चला गया विचार की तरह, सब कुछ होना बचा रहेगा से, या जल लगभग जय हिंद से, या हिम किरीटनी से। तो ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा ऑप्शन ऑप्शन बी होगा, सब कुछ होना बचा रहेगा, इन्हीं से संकलन लिया गया है। अगला प्रश्न है, नौकर की कमीज क्या है? नौकर की कमीज जो विनोद कुमार शुक्ल की कृति है वह क्या है? ऑप्शन है कहानी है, प्रबंध काव्य है, स्मरण है या उपन्यास है। ये अंतिम सवाल है, तो देखते हैं इसका आंसर होगा ऑप्शन डी उपन्यास। नौकर की कमीज उपन्यास है। तो दोस्तों आज के लिए इतना काफ़ी है, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।